जबरदस्त है। मनीषा, जिस दिन फर्स्ट डे सेट पर गई थी बिग बॉस के, अंदर जा रही थी, अंदर आ गई थी, आपके सामने बहुत सारे सेलिब्रिटीज थे, कुछ नोन कुछ अननोन तुम्हारे से होंगे, तो फर्स्ट डे पहली रात की क्या फीलिंग थी? क्योंकि तुम पहले दिन से ही बिना रुके चल तो रही थी, तुमने सोच रखा था भैया चले भी जाएं चाहे कभी भी पर कुछ करके जाएंगे, तो वो क्या एक्सपीरियंस था?
आपको सच बताएं, जब फर्स्ट डे हम इंटर किए थे, फुल ऑन बहुत ज्यादा एक्साइटमेंट था मेरा सब कुछ। बट जैसे जिस दिन फर्स्ट डे का बात बता रहे, जब हम इंटर किए और वहां पे फलक दी, जिया, अभिषेक, स्टार्टिंग में ना मतलब मेरे को एकदम ऐसा लगा कि जब हम उन लोग से मिले और हम बाथरूम गए तो मेरे को लगा कि यार हम गलत जगह पे आ गए। सच में मेरा वो ट्रू फीलिंग था, क्योंकि मुझे ना मेरे जैसा कोई लगा नहीं।
हम्म।
मतलब मुझे ऐसा था कि मेरे को मेरा वाइब मिलने वाला लोग चाहिए। और फर्स्ट डे में जैसे जिया, फलक दी, मुझे लगा ये लोग थोड़े मेरे से ज्यादा हाई फाई हैं, तो मेरे को लगा यार कि पता नहीं हम यहाँ कैसे रहेंगे, क्योंकि मुझे हमेशा वैसे लोग जो एक दूसरे को मोटिवेट करते हैं, सब में प्यार रहता है, भाईचारा रहता है, तो मुझे वैसा एनवायरनमेंट का आदत है हमेशा। तो मेरे को ऐसा थोड़ा डिसअपॉइंटेड लग रहा था उस टाइम।
हम्म।
फिर जब बेबिका आई इंटर की और उसने मुझे ऐसे हक करके उस टाइम बोला कि अरे बहन, बहन वर्ड जो मैंने सुना, अरे बहन, तो बोले फाइनली कोई तो है जो बहन बोल रहा है, मतलब
हम्म। अपने जैसे, अपने जैसे लोग हैं। <laughs>
हाँ अपने जैसे लोग हैं। तो उसने जब मुझे आके बोला कि अरे बहन तुम्हारा वीडियो हम बहुत देखते हैं, तुम बहुत अच्छा करती हो, तो वो मेरा फर्स्ट था कि फाइनली चलो कोई ऐसी बंदी मेरे को फर्स्ट डे पे मिली है जिससे हम आगे का सफर थोड़ा बात बात करके काट सकते।
हम्म।
तो ये मेरा था। बट फिर जब धीरे धीरे रहने लगे तो मुझे लगा कि यार ये वो कंफर्ट जोन नहीं जो हम सोचेंगे मेरे अकॉर्डिंग और मेरे टाइप के लोग इधर हो, ये बिग बॉस है और बिग बॉस में वो सब तुम्हें मिलेगा जो अलग अलग मतलब पर्सनैलिटी, अलग अलग लोग हैं, लेकिन उसमें आपको सरवाइव करना है, वही बिग बॉस। अगर सब आपको आपके जैसे मिल जाएंगे और सब अच्छे से रहेंगे तो फिर बिग बॉस कहाँ का बिग बॉस। वही।
बिग बॉस का का बिग बॉस, सही बात है। बहुत एक, एक जबरदस्त रोलर कोस्टर वाली जर्नी होती है जिसके लिए तुम हमेशा बात भी करती थी। और कब ऐसा लगने लगा था कि अब मैं बस दो चार वीक कहीं नहीं जाने वाली, मैं टिकने वाली हूं, या फिर कभी आकर के वो जो कॉन्फिडेंस बन गया था उसको हिलाने के लिए कभी कोई वीकेंड की क्लास लगी थी या कभी कोई ऐसा एक्सपीरियंस लगा था? बताओ, वो बताओ।
देखिए स्टार्टिंग का जो फर्स्ट वीक था अ, वो तो मेरा बहुत अच्छा रहा था, क्योंकि उस टाइम था कि मेरा सबके साथ बहुत अच्छा था, क्योंकि वो नॉमिनेशन जब तक नहीं हुआ था तो मेरा ये है कि हम अपने से सामने से जाके कभी किसी से लड़ेंगे नहीं, बट हम एक गेम शो में आए जहाँ पे मेरे को सच भी बोलना है, फेयर गेम भी खेलना है। तो फर्स्ट वीक तक सब मेरे साथ बहुत अच्छे थे, क्योंकि हम सिर्फ एंटरटेन कर रहे थे, सबको हंसा रहे थे। तो पहला वीक में एक दो हफ्ते सही था, बट जब से नॉमिनेशन स्टार्ट हुआ और हम चीजों को ऑब्जर्व करके लोगों के खिलाफ बोलने लगे कि नहीं मुझे ये नहीं लगता, ये नहीं लगता, तब से लोगों को हम अच्छ-, एक होता ना चुभने लगे, या फिर नहीं यार ये लड़की ऐसे कैसे बोल सकती है। तो फिर मेरे को वीकेंड के बारे पे भी जब भी हम्म,
वो अपना, अपना, वो अपना पॉइंट ऑफ व्यू जब अपन रखते हैं तो कुछ लोगों को पसंद आते हैं, कुछ को नहीं होते हैं, यही गेम है। हम्म।
वही थी। लेकिन वीकेंड का वार में ऐसा था कि मतलब मुझे कभी कभी ऐसा लगता था कि हम इतना तो गलती नहीं किए हैं, मतलब मुझे जितना सुनने मिल रहा है, मतलब ऐसा समटाइम मुझे लगता था कि अरे क्या मैं ऐस- इतना बड़ा गलती कर दी है क्या।
हम्म। हम्म।
तो मेरे को जब भी सलमान सर को ना हम बहुत दिल से मतलब उनका उनके साथ तो आई थिंक वो मेरे बचपन से फेवरेट है। तो बिग बॉस कहीं ना कहीं मेरे लिए सलमान सर से भी कनेक्टेड था क्योंकि वो मेरे फेवरेट हीरो थे। तो हम हमेशा ये इमेजिन करते थे कि मुझे बिग बॉस में जाना भी है और स्पेशली सलमान सर भी एक रीजन है क्योंकि हम उनको बहुत पसंद करते हैं। तो उनके साथ स्टेज शेयर करना ये ये सब मेरा इमेजिनेशन था। लेकिन जब जब उनसे डांट कभी मिलता था ना तो हम एक दिन तो जरूर डिप्रेशन में रहते थे कि यार सलमान सर डांट दिया मुझे, मेरे फेवरेट एक्टर ने मुझे डांट दिया। तो मेरे को फिर मेरे को अभिषेक या स्टार्टिंग में अभिषेक या फिर कभी एल्विस आके समझाता था कि नहीं, मतलब मेरे को एकदम रोने रोने जैसा लगता था यार कि मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, मुझे इतना बोला गया। फिर वो लोग समझाते थे कि नहीं तुम्हारी गलती इतनी भी बड़ी नहीं है, तुम समझो बात को, बस ठीक है, तुम जो हो गया उसको भूल के आगे बढ़ो। तो कहीं ना कहीं मुझे एक दिन वीकेंड का वार का एक दिन तो मेरा पूरा खराब जाता था, पूरी रात भर हम ओवर थिंक करते थे कि सच में हम क्या इतना गलत कर रहे हैं ये वो। पर फिर मेरा था कि नहीं यार ठीक है, मुझे कंटिन्यू रहना है इस शो में, तो हम इतना ज्यादा दिल पे नहीं ले सकते बात।
वो एब्सोल्युटली मैं समझ सकता हूँ। वीकेंड का वॉर पे अगर आपको तारीफ मिलती है तो आप घर में ऐसे घूम रहे होते हैं कि देखा मैं तुम सबको समझाता था कि यही करना है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
<laughs> और अगर कुछ सुनने को मिलता है तो हम बेचारे ऐसे इकट्ठे रहते हैं। उस समय दोस्तों की सबसे ज्यादा जरूरत होती है कि दोस्त आकर के थोड़ा लॉजिक दें, और जिनको जिन जिनसे हमारी बनती नहीं है उस घर के अंदर, तो वो तो फिर जाके किसी कॉर्नर में अपन को एहसास और दिला रहे होते हैं कि देख तू कैसा इंसान है। तो ये बहुत एक जबरदस्त वाला मोमेंट होता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो बात अगर दोस्तों की चल रही है तो तुम्हारी फ्रेंडशिप बहुत जबरदस्त वाली पॉपुलर है, बाहर हैशटैग्स हैं तुम्हारे, अभिषेक के, एलविश के, तुम्हारे, जिनको लोगों ने बहुत ज्यादा सराहा है, बहुत पसंद किया है। सो, तो फ्रेंडशिप के बारे में कुछ बताओ, अभिषेक और तुम्हारी, एलविश और तुम्हारी, और कैसे बॉन्ड्स थे और कैसे अंदर एक दूसरे को हेल्प कर रहे थे।
अ, मेरे फर्स्ट वीक में ही सबसे ज्यादा मेरा इंटरेक्शन बेबिका और अभिषेक से हुआ था। तो पहला वीक तो बेबिका के साथ बहुत अच्छा था, बट जब से उससे लड़ाई हुई तो अभिषेक से भी था, बट कहीं ना कहीं मेरा बेबिका के साथ ज्यादा उस टाइम बात बात होता था।
हम्म।
इवन समटाइम अभिषेक भी बोलता था कि यार हम वेट करते हैं कि तुम कब उससे टाइम निकाल के मेरे पास आए, क्योंकि उसका भी उसको भी मतलब ए, इतना ज्यादा किसी के साथ मन नहीं लगता था। पर मुझे उस टाइम बेबिका के साथ ज्यादा मन लगता था क्योंकि वो बहन वाला मतलब चुगली टाइप का ऐसा फीलिंग आता था।
नहीं लगता था, हाँ। हम्म।
बट जब बेबिका मेरे से लड़ी उसके बाद से फिर मेरा और अभिषेक का दोस्ती बहुत अच्छा हो गया कंटिन्यू।
हम्म। हम्म।
दोस्ती का रीजन ये भी है कि हम लोग कहीं ना कहीं दोनों का थिंकिंग गेम को लेके इतना ज्यादा मिलता था। अगर हम जो फील कर रहे हैं, मतलब हम दोनों में ऐसा था कि जो माइंड में उसके है सेम टू सेम मेरे भी वही है। मतलब बहुत हमको लगता है कई कुछ कुछ जगह पे ऐसा होगा कि हम दोनों अलग सोचे हैं बाकी लोगों को लेके और इस पूरे गेम को लेके हम दोनों का थिंकिंग इतना मिल रहा था। तो ज- जब आपको बिग बॉस में कोई ऐसा साथी मिल जाए जिसका सोच आपसे इतना मिलता है तो फिर वो मजा आने लगता है बात करने में भी। तो नो डाउट नो डाउट हम लोग का स्टार्टिंग से था। फिर एक होता है ना साथ, और मेरा क्या रियल लाइफ में हम ऐसी हैं कि हम बहुत ज्यादा केयरिंग है और हम जिसको एक बार दिल से मान लेते हैं ना तो उसको दोस्ती मेरे लिए कि जान दे दो प्राण दे दो, मतलब दोस्ती के लिए कुछ भी कर जाओ। हम लोग के बिहार में भी वैसे बहुत सारे दोस्त होते हैं, मतलब अ, बिहार में नहीं बट हमारे ऐसे बहुत सारे दोस्त हैं जो निस्वार्थ, मतलब उनको बदले में शायद आपसे कुछ नहीं चाहिए होगा, लेकिन अपने तरफ से वो इतना कर देंगे कि आपको लगेगा यार अच्छे अच्छे लोग शायद प्यार में भी इतना ना करे जिस, जिस जो दोस्ती में कर देते हैं। तो मैंने, मेरा वही था अभिषेक के लिए कि मैंने उसके लिए जितना हुआ किया। और अभिषेक ने भी जब भी मेरे लिए बेबिका बोली या फिर समटाइम पूजा दी बोली, मेरे लिए कोई नहीं आता था, सिर्फ एक अभिषेक ही कभी में कभी क्या वो हमेशा मेरे लिए स्टैंड लेता था। तो वो हम दोनों में था कि उसके लिए, उसके खिलाफ हम नहीं सुन सकते थे, मैं, मुझे रोता हुआ वो नहीं देख सकता था। तो हम लोग का बॉन्डिंग इसलिए बहुत ज्यादा अच्छा हुआ। और एल्विस का बात,
बहुत बहुत फैंटास्टिक बॉन्डिंग था। हाँ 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 एलविश।
हाँ हाँ हाँ, और आप बिलीव नहीं कीजिएगा, मतलब जब हम लोग अंदर थे, हम जब बाहर आए हम शॉक्ड हो गए।
हम्म।
मतलब जब हम लोग अभिषा फैन पेज इतना ज्यादा इंस्टाग्राम पे जहां देख रहे मेरा अभिषेक का वीडियो, हम बोले यार इतना अंदर हो गया क्या। <laughs> मतलब मेरा ऐसा था कि सच में इतना वीडियो, इतना फैन पेज, मैसेज पे मैसेज आ रहा है अभिषा अभिषा, तो इतना सच में एक्सपेक्ट नहीं किया था कि लोगों को ये इतना अच्छा लगेगा।
नहीं डेफिनेटली आप दोनों का जो बॉन्ड था उसमें ना एक ओरिजिनलिटी की खुशबू आती थी कि लाइक ऐसा लग रहा है कि दो लोगों के बीच में इतना अच्छा बॉन्ड बन चुका है जो शायद इन दिनों के अंदर ही अगर बनाए।
हम्म,
हालांकि देखो लोग इसको ऐसे देखते हैं कि वो एक डेढ़ घंटे का एपिसोड देख रहे हैं, हालांकि अब तो jiocinema पे लाइव लोगों ने बहुत बहुत घंटे रेगुलर लाइव बैठे आप लोगों ने इतना अच्छा एंटरटेन किया इस वजह से, बट लोगों को ऐसे लगता है कि ये एक महीने की या दो महीने की दोस्ती है।
हम्म,
अमूमन हम अपनी जिंदगी में किसी फ्रेंड के साथ जो हमारा बेस्ट फ्रेंड भी होता है उसके साथ तीन चार घंटे ही रहते हैं, लेकिन इस घर में हम चौबीस घंटे रहते हैं, तो लोगों को वो मल्टीप्लाई करके देखना चाहिए कि दोस्ती सालों की दोस्ती हो जाती है। तो फिर साथ खाना खाना, एक दूसरे का ख्याल रखना, कपड़े बताना एक दूसरे को, तो एक बहुत जबरदस्त वाला बॉन्ड बन जाता है।
बिल्कुल बिल्कुल, वही वही।
और वो दिख रहा था तुम्हारी फ्रेंडशिप्स में, और तुम जिस तरह केयर कर रही थी, कई आ, हमने ऐप के थ्रू देखा कि कई बार तुम उसका सर दबा रही हो, कई बार वो तुम्हें कपड़े बता रहा है, तो ये बॉन्ड जो फील करवाता है लोगों को, और people are loving you on, ये कह रहा हूं ना, ये अभिषा जो है कि ये नेक्स्ट लेवल पर लोगों के दिमाग में आया ही इसीलिए because कि इस खूबसूरती को बिना एडिट के बिना फिल्टर के हमको लगातार दिखाया गया, तो लोगों को प्यार डेफिनेटली होना ही है।
हम्म,
एलविश के बारे में कह रही थी तुम।
हम्म।
हम्म।
एलविश जैसे ही इंटर किया था घर में तब से ही अ, उसका वाइब बहुत अच्छा लग रहा था। और मुझे ना ऐसे जो चुलबुले लोग होते हैं मनचले टाइप।
और मैं उसके, सॉरी मैं बात काट रहा हूं तुम्हारी, और मैं उसके पीछे पड़ गई। <laughs> जोक्स अपार्ट, तुम बोलो।
हाँ, नहीं नहीं नहीं, पीछे नहीं, हम बताते हैं, अगर आप लोग पूरा देखे होंगे तो स्टार्टिंग में हम पीछे नहीं पड़े थे।
हाँ।
मतलब स्टार्टिंग में ना हमारा मतलब वो वो बहुत मजेदार बंदा था। इवन हम अ, अभिषेक को जाके बोले भी थे कि अभिषेक मुझे ना जल्दी लोग हंसा नहीं सकते, क्योंकि मुझे ना ऐसे अगर कोई रियलिटी शो भी चल रहा है, कोई कॉमेडी कर रहा है, तो मुझे जल्दी हंसी नहीं आता है।
हम्म। हम्म।
बट एल्विस की हर बात पे मुझे हंसी आता था, यार ये बंदा कैसे बोलता है।
तो मैंने बोला था यार ये बहुत इंटरेस्टिंग कैरेक्टर है, मजा आ रहा है इससे बात करके।
हम्म।
फिर धीरे धीरे ऐसा होने लगा कि पता नहीं उसको कब ऐसा फील हो गया कि मुझे उससे प्यार हो गया है, बिना मतलब जो नॉर्मल दोस्ती में उसको लग गया कि हमको उससे प्यार है।
<laughs>
तो उसने ऐसी बातों बातों में मुझे बोला अरे मनीषा मुझे लग रहा है कि अगर तुम पसंद कर रही हो मुझे ये वो।
हम्म।
हम बोले साला हम ऐसा तो कुछ करबे नहीं किए जिसको। तो फिर मुझे लगा अच्छा इसको मेरा नॉर्मल बिहेवियर में थोड़ा केयर वेयर कर दी तो उसको लग रहा है प्यार। तो मेरे को ऐसे बंदे में ना, मतलब जो लड़का शरीफ होता है ना तो उसको थोड़ा छेड़खानी करने में मजा आता है मुझे। अब उसको ऐसे भी करो तो वो कर रहा है अरे मेरे को करंट लग जा रहा है मतलब।
हम्म हम्म।
तो मुझे वो कैरेक्टर बहुत इंटरेस्टिंग लगने लगा कि अगर इसको अब हम छेड़ेंगे तो मुझे जब इतना मजा आ रहा है तो कहीं ना कहीं एक वैसा माहौल बनेगा मस्ती वाला। तो इसीलिए भी एक रीजन था कि हम उसको फिर छेड़ना या उसके साथ हँसी मजाक करना स्टार्ट किया।
हाँ वो बहुत बहुत आ, हम्म,
बट हाँ दोस्त वो अच्छा था जब तक, हाँ जब तक वो घर में था।
वो बहुत खूबसूरत पल थे मैं बोल रहा था हाँ। हम्म।
हाँ हाँ।
आप लोगों को भी आ, आ, तुम दोनों के भी हैशटैग्स बाहर हैं और मैंने कई बार देखा कि तुम खाना सर्व कर रही थी इन लोगों को वो लोग वेट करते थे कि तुम कब खाना दोगी। एल्विश के बारे में ये बताओ थोड़ा सा कि एलिबरेट करके थोड़ा सा आ, कि वो किस तरह का इंसान था अंदर कैसे आपका अभिषेक का और उनका क्या बॉन्ड था आप लोगों का आपस में क्या डिस्कशन और क्या चीजें होती थी?
एल्विस बहुत ही ज्यादा मस्त बोलिए। और ना मतलब हम अभिषेक को ये बोलते थे कि देख अभिषेक, जैसे अभिषेक का कभी कभी कहना होता था कि हम तीनों, मेरा और अभिषेक का पर्सनालिटी कहीं ना कहीं था सेम, कि हम जैसे अभिषेक बोलता था तुम फन करती हो, एंटरटेन करती हो, बट तुम चीजों पे बोलती भी हो। जैसे कभी घर का कुछ मुद्दा हुआ तो हम उस पे बोलते हैं। तो जस्ट कभी कभी ये एल्विस नहीं बोलता था घर के कभी भी मुद्दों पे, आप अगर देखे होंगे तो किसी के किसी का भी लड़ाई हो रहा है तो वो नहीं बोलता था। तो कभी मुझे अभिषेक भी बोला था कि देख अ, जब ये सब पॉइंट आता है तो वो नहीं बोलता घर के मुद्दों पे।
हम्म।
इवन एल्विस से भी मैंने बोला था कि सुनिए ना आप ना नॉर्मल ऐसे बहुत बातें करते हैं पर जब घर में कुछ होता है तो उस टॉपिक पे बिल्कुल भी नहीं बोलते हैं। तो उसने बोला था देखो मनीषा हम ऐसे ही हैं रियल में कि मुझे जब तक अपने पे बात नहीं आता हम नहीं बोलते हैं मतलब। तो हम बोले ठीक है नहीं बोलते हैं। फिर फिर उसमें भी वो फन करने लगा जब हम और एक बार अविनाश का कुछ हुआ था और हम अभिषेक बहुत बोल रहे थे तो उसमें वो बोल रहा था अच्छा इसमें ओपिनियन देना है क्या, अच्छा देना पड़ेगा क्या, अरे हाँ मेरा भी ओपिनियन ले लो। तो कहीं ना कहीं वो इतना इंटरेस्टिंग बनता है कि ठीक है, तो मुझे उसका वो सच्चाई अच्छा लगा कि ठीक है भाई ये अभिषेक ऐसा है कि ये हर मुद्दे में बोलता है क्योंकि रियल लाइफ में भी ये ऐसा है, ये अपने आँखों के सामने गलत नहीं देख सकता है। अगर हम यहाँ आए हैं तो हम सिर्फ गेम के लिए नहीं कि मतलब मेरे मेरा भी वही कहना कि नॉर्मल लाइफ में भी अगर हम किसी के साथ गलत देखते करता तो हम भी अपना ओपिनियन रखते हैं नहीं यार ये गलत हो रहा है ऐसा नहीं होना चाहिए। पर एल्विस का कहना था कि ठीक है हम जैसे हैं हम ऐसे ही रियल में। तो मुझे रियल लोग अच्छे लगते हैं चाहे वो ओपिनियन दे या ना दे। तो ये ये भी एक रीजन था कि एल्विस हम लोग से कनेक्ट हो गया था क्योंकि वो बिंदास था और उसके मन में जो भी रहता था वो खुल के बोलता था। तो मुझे वो लगा कि हाँ जो भी है ठीक है, तो हम लोग के ग्रुप में वो एक ऐसा हो गया था बॉन्डिंग कि तीनों अच्छे से मस्त रहते थे।
वो था
वो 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 जहाँ पे पिलोस पफीस पड़े हुए थे, वो वाला एरिया आप लोगों का डेन था, आप लोगों का <laughs> जगह था जहाँ पर आप तीनों लोग बैठ करके अड्डा ऑफिस बना रखा था तुम लोगों ने, जिसको आना है वहां आओ, वहां आकर के बात करो, बिचिंग्स भी वही होंगी, दोस्तियां भी वही होंगी, और जिसको अपनी कंप्लेन लेके आनी है वो भी वहीं आओ।
हमारा अड्डा।
अब बात ऐसी आ रही है कि मनीषा, तुमने अपने बारे में बताया आप दोस्तों की दोस्त हो, वो तो तुमने बोला बिल्कुल सही बात है, तुम दोस्तों की दोस्त हो।
बिल्कुल।
तुम्हें एक चीज और पता है अपने बारे में, तुम अगर किसी से नाराज हो जाओ या रिवेंज पाल लो तो भी पक्का बना के रखती हो उसको, ये भी पता है तुम्हें तुम्हारे बारे में? अगर किसी से दुश्मनी हो गया तो उसको पाल कर रखती हो तुम, ये तो तुम्हें अपने बारे में पता है नहीं पता, क्योंकि तुम बोल नहीं रही हो।
नहीं, मेरा ये क्या ना, मेरा मानना है रियल लाइफ में भी ना, हम जब किसी से भी मिलते हैं ना तो मेरा हमेशा पॉजिटिव रहता है कि अगर सामने वाला कैसा भी, मेरा आदत है सामने से तारीफ कर देना, अरे बहुत अच्छे लग रहे हैं, बहुत प्यारे हो, तो हम हमेशा अपनी तरफ से पॉजिटिव वाइब देते हैं लोगों को। बट एक बार अगर सामने वाला मुझे एटीट्यूड दिखा दिया या फिर मुझे, तो मुझे ना वो लग जाता है कि यार मैंने, हम इतनी अच्छी है, तारीफ नहीं करना चाहिए। तो बट एक होता है ना कि यार हम इतनी अच्छी, हम इतना अच्छा बिहेव करें तो ये मुझे ऐसे कैसे कर सकता है, तो जब एक बार मुझे लग जाता है ना तो फिर मेरा ये होता है कि ठीक है ये बंदा मेरे टाइप का नहीं है, तो ये मेरे से मतलब इतना मेरे को इससे मिलना नहीं है, ऐसा वाला था।
हम्म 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 हम्म। अच्छा, जब भी नॉमिनेशंस होते थे तुम्हारे कुछ फिक्स नॉमिनेशंस होते थे, और सामने वालों के भी तुमको लेकर के, मतलब बाकी के कंटेस्टेंट्स के भी तुमको लेकर के फिक्स नॉमिनेशंस होते थे, तुम्हारे रीजंस भी कुछ होते थे, तो तुम्हें क्या लगता था कि तुम ज्यादा अच्छा परफॉर्मेंस दे रही हो या तुम ज्यादा अच्छा घर में हो और वो लोग तुम्हारे कंपैरेटिवली नहीं है, क्या लगता था तुम्हें, वो थोड़ा डिटेल करो।
देखिए नॉमिनेशन ऑफ कोर्स अगर किसी का हो रहा है तो वो स्ट्रांग बंदे बंदा का ही होता है। और कहीं ना कहीं हम घर में बहुत मुंहफट थे, हमको मेरे मन में जो आता था हम बोल देते थे, तो कहीं ना कहीं उन लोग को लगता भी था कि अरे ये लड़की कहाँ से आई है, एक होता है ना कहाँ से आई है और जो भी मन में आता है ये बोल देती है, किसी से डरती नहीं है।
हम्म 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 हम्म
तो कहीं ना कहीं वो भी रीजन है कि लोग मुझे नॉमिनेट कर देते थे। और रहा मेरा नॉमिनेशन का कि मेरा फिक्स ऐसा, मेरा ये मानना था कि जैसे बेबिका से लड़ाई हुआ था तो बेबिका ने फटाक से मुझे नॉमिनेट किया, लेकिन जब बेबिका का भी टाइम था, इवन स्टार्टिंग डे से ही हम अभिषेक को बोलते थे नहीं ब- ये बंदी जैसी भी है इसने सो, ये शो को, शो के लिए बहुत कुछ कर रही है और करेगी, तो ये डिजर्व करती है टॉप फाइव तक जाना।
डेफिनेटली।
तो मेरा मानना वही है कि मेरा पर्सनली लोग मुझ, मुझसे कितना भी फाइट कर ले, दुश्मनी कर ले, लेकिन जब नॉमिनेशन का बात आता है तो हम कभी भी पर्सनल चीजों को रख के हम नॉमिनेट नहीं करेंगे। अगर वो वो बंदी इस शो के लिए कुछ कर रही है और डिजर्विंग है तो वो मेरी दुश्मनी क्यों ना हो, वो इस शो में रहनी चाहिए क्योंकि वो इस शो के लिए इंपॉर्टेंट है।
हम्म
तो इसलिए हम कभी भी आज तक बेबिका को नॉमिनेट नहीं किए। मेरे पास बेबिका हमेशा एक ऑप्शन में थी। वहां पे घर वालों, घर वाले क्या करते थे, जिससे आपका लड़ाई होता था बस वो उसको नॉमिनेट करते थे ताकि उसका दुश्मन वही बना रहे और वो सेफ गेम खेल के गेम में आगे बढ़ते रहे। बट हम कभी भी, मुझे ना नॉमिनेशन से डर लगता था, और हम कभी भी सिर्फ ये देख के, ऑलरेडी हम एक बार जिया को नॉमिनेट कर चुके थे, ऑलरेडी मेरे पास बेबिका थी, बट फिर भी मैंने फलक दी को किया, अविनाश को किया। तो मुझे जब भी ऐसा लगा कि यार ये लोग डिजर्विंग नहीं है तो मैंने किया, बिना ये देखे कि ऑलरेडी मेरे पास एक ऑप्शन में है, हम इसको कर सकते।
मेरे को जिया को लेके हमेशा से था, जैसे फर्स्ट वीक में ही मुझे वो वो बहुत ही शांत और एकदम मतलब एक्टिव नहीं लग रही थी, तो मेरा वो पहले ही था कि यार ये बंदी तो कुछ, नो डाउट वो सुंदर है, अच्छी है, हीरोइन है, बट ये हीरोइन बनने का शो नहीं है ना। आप तो मॉडलिंग, आप अच्छे ड्रेस पहन के बाहर भी कर सकते हो, मूवी में दिखा सकते हो, बट यहाँ पे लोग आपको रियल में देखने आए कि आप कैसे हो। तो आप सिर्फ रेडी वेडी होके किसी कोने में बैठेंगे तो लोग आपको कैसे जानेंगे। तो मेरा ये मानना था कि वो बंदी सबसे कम एक्टिव थी उस घर में, इसलिए मैंने फर्स्ट वीक में भी जिया का नाम लिया था। और फिर बाद में भी मुझे लगा कि हाँ,
पता है इस हाँ प्लीज बोलो, प्लीज बोलो। हम्म।
हाँ। फिर बाकी भी जैसे मैंने जिया को शायद बहुत ज्यादा नॉमिनेट किया है, तो जैसे मेरा भी ऐसे मानना था कि फलक दी थी, अविनाश थी, तो कहीं ना कहीं फलक दी को भी मैंने किया है, बट वो लोग फिर भी कुछ बोल लेते थे, जिया नहीं बोलती थी इतना, तो फिर इसलिए मैंने उसको कहीं ना कहीं किया।
सो, मेरे पास uh, कुछ सवाल हैं जनता के uh, जो मैं तुमसे uh, पूछना चाहता हूँ मनीषा। अ, अभिषेक और जिया की जो फ्रेंडशिप थी, तुमको इसके बारे में क्या बोलना है?
हम्म। मुझे लगता है कि अभिषेक सच में उसको दोस्त मानता था, बट कहीं ना कहीं जिया, जिया का फ्रेंडशिप मेरे को जेन्युइन नहीं लगता था। मुझे लगता था कि उसको पता है कि अभिषेक, जैसे स्टार्टिंग फर्स्ट वीक में, एक दो वीक में उ- उसको अभिषेक के तरफ कुछ था ही नहीं। जैसे वो बहुत ज्यादा अविनाश के साथ बैठती थी, जैड के साथ, अभिषेक के साथ उसका मतलब कुछ ऐसा कोई कनेक्शन था ही नहीं। बट जैसे जैसे उसको समझ में आने लगा कि ये बंदा बहुत स्ट्रांग है और इसके बाहर इतने फॉलोवर्स हैं और मतलब इसमें दम है, तो उसको समझ में आ गया। इवन वीकेंड का बाहर पे भी जब उसको पता चला कि बाहर लोग उन दोनों को पसंद कर रहे हैं, तो फिर उसका दिमाग चल गया कि अरे यार अगर हम इसके साथ कुछ बना के रखे केमिस्ट्री, तो बाहर हम आगे तक टिक सकते हैं। क्योंकि बहुत ऐसा टाइम आया कि ज- जैसे एक होता है ना, प्यार और दोस्ती का एक लैंग्वेज नहीं होता है, उसके लिए आपको बोलना नहीं पड़ेगा किसी को कि आप प्यार करते हो, या फिर वो दिख जाता है आपकी हरकत से, आपकी बॉडी लैंग्वेज से। तो जिया भले ही मुंह से बोल दे कि हाँ हम तुमको पसंद करते हैं या तुम मेरे दोस्त हो, बट उसके कारनामे से नहीं लगता था कि वो एक्चुअल में उसको दोस्त मानती है। क्योंकि कहीं ना कहीं मैंने,
मतलब तुम्हारे कहने का मतलब है कि घर में सरवाइव करने के लिए सब कुछ कर रही थी वो।
हाँ हाँ, हम मैं उसके दोस्ती को तो हम खुले में बोल सकते थे कि वो- उसका, क्योंकि कहीं ना कहीं जैसे उसने बहुत बार ऐसे बचाया इसको, अभिषेक को, चाहे लॉकेट वाले में या फिर, तो आप ये भी तो देखिए कि कोइंसिडेंस ऐसा होता था कि जिया को ही हमेशा मिलता था वो सब चीज जिसमें आपको अभिषेक और इसमें इसको चुनना है, या फिर आपको अंदर लॉकेट और अंडे में।
हम्म। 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 तो तो चेक कर रहे हैं ना उनकी फ्रेंडशिप को, चेक कर रहे हैं ना प्योरिटी को, चेक ही तो करता है शो आपको।
हाँ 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 हाँ, चेक करता है तो वो वही मेरा मानना है कि जैसे वो जब कैप्टनसी वाला था और जब था कि आपको इसका लॉकेट, इसका लॉकेट और अभिषेक का कैप्टनसी लौटाना है, तो इवन कोई भी होता ना उस टाइम पे तो अभिषेक को वो देता। इसमें कोई ऐसी बहुत बड़ी बात नहीं, ऐसा नहीं कि हम उसके खिलाफ बोल रहे हैं, आई अप्रिशिएट कि उसने वो किया, बट अगर किसी को भी कॉमन सेंस होगा या फिर उसको वो चीज समझ में आता कि नहीं यार एक बंदे के लिए कैप्टनसी कितना जरूरी है, वो भी वो बंदा जो सिर्फ दो दिन के लिए कैप्टन बना था, तो ऑब्वियसली बात है, उसको मौका मिलना चाहिए कैप्टन बनने का।
हम्म। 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 हम्म।
तो वही चीज है। और बाकी एक टाइम ऐसा था कि शायद उसने अभिषेक को किसी मोमेंट पे ऐसे बोला था कि हम तुमको पसंद करते हैं, जो भी होगा। फिर एक दो दिन ऐसे उन, फिर अभिषेक इतना कुछ बोला नहीं, मतलब बोला नहीं मेरा ऐसा कुछ है नहीं।
हम्म।
फिर एक दो दिन वो ठीक थी, बट जब उसको लगा कि अभिषेक और कौन से वाले टास्क में, हाँ ticket to finale, ticket to finale में जब अभिषेक ने एल्विस को सपोर्ट किया था, तो उसके बाद मैंने देखा कि जिया का रिएक्शन थोड़ा चेंज हुआ अभिषेक के लिए, कि उसको लगा यार इसने एल्विस को सपोर्ट किया है।
हम्म। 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 हम्म हम्म।
और एक मोमेंट पर था कि हम लोग सब बैठे हुए थे और वो हलवा बनाई थी अभिषेक, मतलब सब हलवा बनाई थी, और उसने पूजा दी, जैड, अविनाश, सबको, बेबिका को दिया, हम अभिषेक और एल्विस को नहीं दिया था।
हम्म।
तो उस मोमेंट पे हम और एल्विस हंस रहे थे कि यार हम दोनों ने कम से कम अभिषेक को तो देती, क्योंकि अभिषेक ऐसा बंदा था कि वो कभी भी कुछ भी उसको दो तो वो हमेशा मतलब लेके जाता था कि यार सबको हम खिला के लाते हैं, पूजा दी हो या जिया हो, तो वो सबको हमेशा लेके चलता था। तो जब जिया ने उस टाइम उसको, this is a very normal thing I know ये, बट ये छोटे छोटे चीजों से लोग नोटिस करते हैं कि यार कुछ तुम बनाई, या हम हो या अभिषेक हो, हम लोग कुछ भी बनाते थे, हमारा दुश्मन भी हम लोग पूछ लेंगे यार तू खाएगी क्या, तुम खाओगे क्या। इवन बेबिका से भी मैंने बहुत टाइम ऐसे पूछा कि तू खाएगी क्या बहन, पर उसने अभिषेक को ऑफर नहीं किया, तो हम लोग को वो लगा, मैंने बोला भी था कि यार यही इसका प्यार है कि यार एक दिन में बदल गया, हलवा नहीं खिला रही है। मैंने अभिषेक को हंस के बोला भी था कि यही इसका प्यार है। तो ऐसे लोग को फील हो जाता है छोटे छोटे चीजों से कि कौन आपके लिए जेन्युइनली आपको दोस्त मानता है या आपके लिए करता है। तो ये।
पर इस पे ऐसा भी तो हो सकता है कि तुम अपने फ्रेंड्स को लेकर के इतनी पजेसिव हो, उनसे इतना प्यार करती हो कि तुम चाह ही नहीं रही हो कि कोई और आए, क्योंकि वो तुम्हें पहले से ही जेन्युइन नहीं लग रहा है, तो तुम चाह ही नहीं रही हो इसका किससे रिलेशन हो। अब देखो एक सीजन चल रहा है, तुम उसको कह रही हो कि मुझे मेरा अच्छा दोस्त है, हम भाई बहन टाइप्स हैं, कभी कभी तुमने ऐसे वर्ड्स भी यूज किए, मेरा दोस्त है। तो ये पजेसिवनेस के अंदर हो सकता है कि अब अगर किसी और लड़की को लग रहा है वो लड़का अच्छा है या लड़के को लग रहा है लड़की अच्छी है और वो ट्राई करना चाहते हैं आपस में बात करने की, तो तुम पजेसिव दोस्त ने करने नहीं दी और तुम्हारे मन में ये सब चला। और लड़की मानो मानो कि मेरी कोई गर्लफ्रेंड है, मैं उसका बॉयफ्रेंड हूं, हम दोनों लोग आपस में नाराज हो गए, तो वो अपनी नाराजगी कैसे जताएगी? जब मैं टिकट टू फिनाले नहीं दे रहा उसको, तो वो अपनी नाराजगी कैसे जताएगी?
हम्म हम्म।
मुझसे बात नहीं करेगी, मुझे हलवा नहीं पूछेगी, कैसे तो प्रूव करेगी ना। तो अब बताओ इस पॉइंट को कैसे माने, बताओ।
हाँ देखिए, मेरा मानना है कि मैंने बहुत टाइम पे जब मुझे वीकेंड का वार पे अ, वो पता चला था अ, वो कि मुझे बोला जा रहा है, तो मैंने बेड वाले पे, तो मैंने अभिषेक को दो तीन बार बोला भी, फिर जिया को भी बोला है, तुझे पसंद है क्या, तुझे तू बोल खुले में, ये वो जो भी है। बट मेरा ये मानना था कि जैसे आशिका आई थी, मैंने आशिका को बोला, तो मेरा ऐसा नहीं कि अगर उसको जिया पसंद भी थी तो वो कर लेता, बट अगर आपका दोस्त हो या आपका भाई हो तो आपको भी समझ में आता ना कि ये यार ये लड़की इसके लिए ऐसी, मतलब इसके लिए सही नहीं होगी, समझिए बात को। तो मुझे ना अगर वो जेन्युइनली उसका दिखता कि अरे यार सच में शिद्दत वाला प्यार है, तो हम खुद उन दोनों का हाथ ले जाके ले मिल ले, क्योंकि मेरे लिए यही है कि जिसकी अगर अभिषेक की खुशी उसी में तो मेरी खुशी भी उसमें ही है, समझिए बात को।
हम्म हम्म हम्म।
अगर मेरा दोस्त एल्विश हो या अभिषेक हो, अगर वो किसी को पसंद करता हो, वो लड़की सच में उसको पसंद करती है, तो मुझे कभी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। बट जब आपको एक फील हो जाता है कि नहीं यार, इवन हम और एल्विश बहुत टाइम ऐसे बोलते थे, मेरे से ज्यादा तो एल्विश बोलता था कि यार ये पूरा फेक करती है, पूरा इसका जो भी है ना एकदम दिखता है कि ये सिर्फ सिर्फ और सिर्फ गेम के लिए करती है।
बोलता था। बोलता था बोलता था हाँ।
तो अगर मुझे थोड़ा भी ऐसा फील आ जाता ना कि हाँ ये जेन्युइनली उसके लिए कर रही है, तो शायद हम कभी ये सोचते भी नहीं। बट अगर मेरे माइंड में ये आया है तो कहीं ना कहीं चौबीस घंटे उसके बिहेवियर को देख के हमको समझ में आ गया कि नहीं ये गेम के लिए कर रही है। तो ऐसा
गेम के लिए कर रही है। अच्छा अब मुझे एक बात बताओ the senior most in your house Pooja Bhatt के बारे में कुछ बताओ। ओवरऑल तुम्हारा एक क्या उनके बारे में कहना है? ओवरऑल कि मेरा उनके बारे में ये कहना है।
मुझे लगता है कि एक तो पूजा भट्ट पूजा भट्ट है, लाइक उनको इतना ज्यादा एक्सपीरियंस है और जिंदगी का, और वो बहुत टाइम पे बहुत ऐसी ज्ञान वाली बातें बोलती है जैसे उनको बाहर ज्ञानी बोला गया है। तो नो डाउट कभी कभी उनका ज्ञान बहुत ज्यादा लंबा होता है तो लोग बोर हो जाते हैं, बट कभी कभी उस ज्ञान में कुछ ऐसा भी होता है जो सीखने लायक होता है, क्योंकि उन्होंने लाइफ इतना जिया है।
तो, तो तुमने तुमने ढूँढने की कोशिश की उसमें से? तुमने निकालने की कोशिश की कुछ जो काम का होता है?
नहीं <laughs> झूठ क्यों, झूठ नहीं बोल सकता, मेरे से झूठ बोला ही नहीं जाता इसलिए तो फिर।
पर तुम गई तो तुम गई तो थी उनके पापा के जाने के बाद सॉरी बोलने के लिए मन, पूजा जी को।
बट पूजा, हाँ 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 वही वही वही।
हाँ हाँ। तो उस दिन समझ गई थी तुम उनके पापा ने समझा दिया था तुमको।
अ, महेश भट्ट बहुत बड़े डायरेक्टर है, हम उनको बहुत रिस्पेक्ट करते हैं। तो मेरे लिए था यार कि मेरे जब हम फर्स्ट डे आए और हम पूजा दी को देख के भी बोले थे अरे बाप पूजा दी आपके साथ मुझे रहने का मौका मिल रहा है, ये बहुत बड़ी बात है। तो मुझे हर मुझे ये सब एक्सेप्ट करने में बोलने में कुछ नहीं लगता कि हाँ यार पूजा भट्ट के साथ अगर manisharani को मौका मिला तो सच में आई एम ऑनर्ड कि मुझे एक प्लेटफॉर्म में उनके साथ रहने का मौका मिला है। But at the same time हम उनको रिस्पेक्ट करते थे, प्यार करते थे, बट जब चीजों में फिर ऐसा लगने लगा था कि नहीं यार यहाँ पे अब वो नो डाउट वो पूजा भट्ट है, उनको लाइफ का एक्सपीरियंस है, बट एक इंसान गलत भी हो सकता है चाहे वो कोई भी हो। अभी अगर हम ही स्टार बन गए और बीस तीस साल के बाद मेरे को हर चीज का एक्सपीरियंस हो गया तो जरूरी नहीं कि manisharani एकदम सर्वगुण संपन्न है, गलती हम भी कर सकते हैं, गलती मेरे से भी हो सकता है।
एब्सोल्युटली
तो, तो मुझे भी समटाइम वो जो करती थी कभी कभी मुझे लगता था नहीं ये गलत है, अनफेयर है, तो हम बोलते भी थे उनको, और बहुत टाइम वो मेरा सुनना, सुन, सुनना नहीं चाहती थी। बट उनके बारे में बस मेरा यही थोड़ा, अ, मैंने जो फील किया कि जब बात उनके खिलाफ होती है, अगर, अगर कोई बंदा या बंदी उसके खिलाफ बोल दे तो चाहे वो सामने वाला सही भी क्यों ना हो तो उनको फिर वो अच्छा नहीं लगने लगता है कि अरे ये मेरे खिलाफ कैसे बोल। तो वो उनमें एक चीज थी जो मैंने जब आप आ, वो वाला टास्क था ना कि आप अपने दिल के बात, दिल का बात बोल सकते हो, तो मैंने उसमें बोला भी था कि हाँ पूजा दी का मुझे ये एक नहीं अच्छा लगता है कि अगर उनके खिलाफ जाके आप बोलो तो आप सही भी हो तो आप, आपको फिर वो गलत समझने लगती है। वो था।
तो वो तो हम भी करते हैं आम ज़िंदगी के अंदर। तुमने नहीं किया। तुम्हें जो लगेगा कि मुझसे सही बात नहीं कर रहा या मुझे मेरी बात को समझ नहीं रहा हम भी तो उसको इग्नोर करते हैं। इसमें चेंज क्या हुआ? ये तो हमारी सबकी एक जैसी पर्सनैलिटी भी।
कई बार तुम्हारा अंदर ऐसा झगड़ा हुआ होगा।
नहीं नहीं।
नहीं देखो, मुझे खुद को भी पूजा भट्ट जी हंड्रेड परसेंट हर जगह पे नहीं अच्छी लग रही थी, मैं खुद भी कह रहा हूँ, मतलब उनके स्टेटमेंट, सॉरी टू से, उनके स्टेटमेंट्स हर जगह पे नहीं समझ में आ रहे थे।
हम्म,
बट मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि जैसे तुमने भी कहा कि अ, अगर उनके खिलाफ कोई बोल दे तो अगर अपने खिलाफ भी कोई बोल दे तो अपन को भी कहाँ समझ में आता है।
हम्म,
स्टार्टिंग के अ, दो वीक तक तुम्हारा, बेबिका का और पूजा जी का एक बहुत अच्छा बॉन्ड भी था, वो आपको ले लेकर के सब लोग साथ में आप लोग घूमते भी थे, बहुत सारी बातें भी करते थे।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो फिर ऐसा सडनली क्या था, तुम्हारा पॉइंट ऑफ व्यू था जो पॉइंट ऑफ व्यू या तो उनको समझ में नहीं आ रहा था या उनकी पॉइंट ऑफ व्यू तुमको समझ में नहीं आ रहा था, इसलिए आप लोगों के बीच में डिफरेंसेस आना स्टार्ट हुए, ऐसा कुछ है?
हाँ हाँ बिल्कुल। मेरा था कि एक्चुअली बेबिका पूजा दी से बहुत क्लोज थी, आप लोग को पता है। तो जब तक हम बेबिका के साथ थे सब कुछ बहुत अच्छा था। पूजा दी, साइरस सर, मतलब पूरा एक फैमिली वाला जोन चल रहा था जिसमें पूजा दी को हम बहुत अच्छी लगते थे, सब कुछ बहुत सही था। बट मुझे ऐसा फील हुआ कि जब से एल्विस आया, आ, जब से एल्विस आया तो बेबिका का पहले इंटेंशन क्लियर था कि मुझे इसको दोस्त बनाना। वो आप लोग को दिख रहा होगा कि बेबिका ने अपना बहुत पॉजिटिव वाइब उसके सामने रखा है एल्विस के सामने, कि वो चाहती थी कि उसका दोस्त बन जाए। बट कहीं ना कहीं एल्विस फिर बहुत ज्यादा मेरे से दोस्त, मेरे से और अभिषेक से, मतलब हम लोग के ग्रुप में ऐसे आ गया। तो कहीं ना कहीं बेबिका को वो चीज अच्छा नहीं लगा कि यार जो भी आता है मनीषा ही, मतलब अब ये आए तो ये भी मनीषा का ही दोस्त बन गया। तो <laughs> जो भी आता है मनीषा ही सबको लपेट लेती है, मतलब मेरे वाले वर्ड में अ, था।
तो मत, तो मतलब टैगलाइन तुम्हारे पे सूट होता है, manisharani सबसे सयानी। <laughs> हाँ।
हाँ, तो उसके बाद मुझे ऐसा फील होने लगा कि फिर अ, कहीं ना कहीं जैसे हम जब अ, पू- अ, बेबिका के खिलाफ होते थे तो उन लोग को लगता तो होगा कि जैसे पूजा देवी बोल रही थी कि मनीषा आग लगाती है, मनीषा ही इन लोग को इन्फ्लुएंस करती है, अभिषेक को, एल्विस को। तो वो सब मोमेंट में मुझे लगने लगा। फिर मैंने बोला भी था कि ये दोनों को हम बहुत स्ट्रांग समझते हैं और अगर ये दोनों मेरे से इन्फ्लुएंस हो गया तो इसका मतलब तो हम इन दोनों से भी स्ट्रांग है। जो लड़की इन दोनों को इन्फ्लुएंस कर गई तो इसका मतलब तो फिर विनर का ट्रॉफी तो मुझे मिलना चाहिए, क्योंकि हम उन दोनों को पीछे छोड़ के उन दोनों को इन्फ्लुएंस किया, मुझे तो कोई इन्फ्लुएंस नहीं कर पाया। मुझे बहुत बार बोला गया कि फ्लर्टिंग मत करो, ये मत करो, बट हम तो जैसे थे वैसे ही रहे, मुझे तो कोई बदल नहीं पाया, तो फिर किसी को कैसे हम इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। तो वही था कुछ कुछ ये सब टॉपिक।
अच्छा, ये, ये हाँ, हम्म, ये एक सवाल है मेरा, ये, ये मतलब मेरा सवाल इन सेंस जनता की तरफ से मेरा तुमसे पूछने का सवाल है, ये पूछ रहा हूं मैं कि इस फ्लर्टिंग के पीछे क्या एजेंडा था जो तुम कर रही थी, क्योंकि तुम्हारे दिल से तुम नहीं कर रही थी, ये एब्सोल्युटली हमको पता है क्योंकि तुम बोलती भी थी।
हाँ, आप, आप
इसके पीछे क्या एजेंडा था? हम पब्लिक को एंटरटेन कर रही थी तुम अंदर कंटेंट देने के लिए, या इसके पीछे क्या रीजन था? एल्विश को छेड़ रही थी?
देखिए अब हम बताते हैं कि हाँ, हम बताते हैं कि हम रियल लाइफ में भी फ्लर्टिंग करते हैं।
हाँ।
मतलब फ्लर्टिंग इन द सेंस जैसे आप आ गए, मेरा इंटेंशन है फिर हम लगे यार क्या हैंडसम लग रहे हैं, तो मेरा ना ऐसा ना तारीफ करने का बहुत आदत है, लड़की हो या लड़का, हम लड़की का भी बहुत तारीफ करते हैं। बट जब वैसा कोई मेरे को इंटरेस्टिंग कैरेक्टर लगता ना, जैसे जैड था, तो जैड फॉरेनर था और वो इंग्लिश, मतलब मुझे इंग्लिश नहीं आता है ठीक से, उसको हिंदी नहीं आता है, मेरे को ना बहुत मजा आता है, ऐसे मस्ती खो रहे हैं हम बचपन से ही।
हम्म।
मतलब जब हम नॉर्मल लाइफ में भी।
चल जाए तो उसको अरे छेड़ देना, ऑटो में बैठ जाए तो क्या भैया बताइए कितनी गर्लफ्रेंड रखे हैं, सेटिंग वेटिंग सब ठीक है ना। तो हम रियल लाइफ में भी ना ऐसे ही करते रहते हैं, सिर्फ फ्लर्टिंग को छोड़ के भी मत, हम्म, मस्ती मजाक मेरा चलते रहता है हमेशा ऐसा।
तो कल को हम्म, तो कल को मानो तुम्हें,
तो आपको पता है मेरे रियल लाइफ में ना, अगर मैं जो मेरा ये मानना है कि अगर सामने से कोई फ्लर्ट कर दे तो मेरा फ्लर्टिंग वहीं खत्म हो जाता है। जैसे जैड से हम करते थे, बट जैड समटाइम वो फॉरेनर है, तो मेरा ये था कि जो हम बस बोल रहे हैं वो बोलने दो, इससे ज्यादा मत करो कि मेरा limit, I know my limits की मुझे इतना तक में जो चीज बाहर एंटरटेन दिखे वो वो करना है, जो चीज ज्यादा बाहर ओवर दिखे वो नहीं करना। तो मेरा यही मानना था, इसलिए अब जैड का अ, मेरे को हिंदी इंग्लिश बहुत मजा आता था ऐसे सुनने में। मुझे लगता था यार हम सुन रहे तो इतना अच्छा लग रहा है, बाहर लोगों को भी ये चीज अच्छा लगेगा। तो मेरा इंटेंशन वो कहीं ना कहीं था कि मुझे लोगों को एंटरटेन करना है, और कहीं ना कहीं ये भी एक
बट डेफिनेटली मजा आ रहा था आप दोनों को देख के, जैद को और आपको देख करके बहुत अच्छा लग रहा था, बहुत अच्छी केमिस्ट्री थी और एकदम एक डिफरेंट सा कॉम्बिनेशन था। सलमान सर ने भी आके आप लोगों को कहा।
वो लोग भी सोचे होंगे कि अभी हम लोग इस शो में आए हैं, बाहर जाके में भी थोड़ा एक दूसरे को अच्छे से जानते हैं, तो इसीलिए भी अपने जगह पे सही।
हम्म।
अब सब मेरी तरह तो हो,
बट मनीषा के लिए बिग बॉस वो है, हाँ वही मैं कह रहा था, मनीषा के लिए बिग बॉस वो है जिसमें जो बात दिल में है वो जबान पर होनी चाहिए, खुल के खेलो, खुल के बोलो और जो करना है वो खुल के करो, डंके की चोट पर।
पर हम गलत है सोचिए अगर हम,
एक, एक लड़का कोई ढंग का सा मिल जाता है जिसके साथ में थोड़ा प्यार मोहब्बत भी पब्लिक को बाहर दे देती तो अच्छा रहता।
बट मुझे लगता है ना क्या कि भगवान भी चाहता है कहीं ना कहीं कि हम सिंगल ही रहे, क्योंकि अगर हम कमिटेड हो जाएंगे तो फिर शायद इतना ज्यादा फ्लर्टिंग नहीं कर पाएंगे ना। तो I think universe ही चाहता है कि manisharani थोड़ा और ज्यादा सिंगल रहे और ऐसी मस्ती मजाक करते रहे।
अब यूनिवर्स के आगे तो हम्म, हम्म।
क्योंकि मेरा एक जो फिक्स, हाँ, क्योंकि मेरा जो एक फिक्स हो जाएगा ना तो फिर हम अ, बहुत शिद्दत वाला हो जाता है मेरा, लैला मजनू वाला।
सलमान सर वाला डायलॉग, कमिटमेंट, एक बार जो कमिटमेंट कर दी उसके बाद, हाँ
हम्म। हाँ वही वही, फिर इसके बाद तुम अपनी बाप की भी नहीं सुनते, वही वाला।
चलो सलमा, सलमान सर ने लास्ट लास्ट में, लास्ट वाले डे तुम्हारी बहुत खुल के तारीफ की थी, उसके बारे में क्या कहना चाहती हो?
बस उस दिन मुझे वही फील हुआ कि चलो मेरा सारा, बोलता है ना जितना भी बात बात सुने उसका सबका मतलब सारा किया हुआ का उस दिन का मेरे को फल मिल गया कि हाँ मुझे लगा हम हमेशा पूरे सीजन में यही हर वीक बोलते थे कि बस एक कॉम्प्लीमेंट, एक कॉम्प्लीमेंट सलमान सर दे दे पूरे सीजन में, मेरे लिए बस वही काफी, भले बदले में मेरे को वो जितना सुनाना सुना दे, बट एक कॉम्प्लीमेंट दे दे। और जब लास्ट में उन्होंने बोला ऐसे तो फिर मेरा बस खुश हो गया पूरा कि हाँ सलमान सर ने कॉम्प्लीमेंट दे दिया, बहुत खुश।
उस, उस, उस घर का सबसे खूबसूरत पल जो तुम मतलब अंदर भी बहुत खुश थी, बाहर भी उसको याद रख के खुश हो रही हो, ऐसा कौन सा मोमेंट था, एक बेस्ट और एक वर्स्ट?
बेस्ट मोमेंट मेरा था जब मेरे पापा घर आए थे, क्योंकि हम जैसे ये सब मेरा सपना है, तो उसमें से मेरा हमेशा एक सपना था कि हम अपने पापा को बिग बॉस के अंदर बुलाएं, और जैसा कि हम हमेशा बोलते हैं कि हमको अपने पापा को भी viral करना है, बताना है सबको कि हाँ ये मेरे पापा हैं। तो वो मोमेंट हम कभी नहीं भूल सकते कि मेरे पापा आए और वो आके भी कह रहे थे कि, कि हम तुम पे प्राउड करते हैं, और वो सबसे मिल रहे थे इतने बड़े प्लेटफॉर्म पे। तो मुझे वो मोमेंट हम कभी, और पापा के साथ हम डांस किए, तो हमको वो मोमेंट बहुत हमेशा याद रहेगा।
वंडरफुल मोमेंट था, वंडरफुल। अभी कहाँ है तुम्हारे पापा? तुम्हारे पास हैं पापा? अभी कहाँ हो, मतलब अभी पापा के साथ हो?
हाँ हाँ है, पापा है।
बुलाओ ना प्लीज, अगर आ सकते हैं तो प्लीज बुलाओ ना पापा को।
पापा आइए।
पापा जी नमस्ते।
जी जी।
बोलिए, खुश रहो बच्चे।
नमस्ते, खुश रहिए।
इधर इधर थोड़ा पीछे, थोड़ा पीछे।
हाँ देखिए, आप एक बहुत जबरदस्त इंसान हैं। आप इतने हम्बल, इतने काम, इतने प्यारे इंसान हैं कि आपने 10-15 मिनट में आकर के स्क्रीन पर हम सब लोगों का दिल ले लिया था। और साथ में हमें महसूस हुआ था कि मनीषा जो बोलती है कि मैं एक स्मॉल टाउन से आती हूँ, हम साधारण फैमिली से बिलोंग करते हैं, आपको देख करके वो सब दिखा और साथ साथ में आपकी एक खूबसूरत परवरिश भी दिखी आपके बेटी के रूप में। आप एक जबरदस्त इंसान है सर, मजा आया था आपको देख करके।
बहुत बहुत धन्यवाद।
सर कैसा लगता है जब बच्चे, पहले तो हमें थोड़ा ऐसे लग रहा होता है कि ये क्यों ऐसा करना चाह रहे हैं, ये समाज के खिलाफ जाके कोई कदम उठाना चाह रहे हैं, और फिर जब ये हिम्मत करते हैं, आगे बढ़ते हैं और कामयाब होकर के सामने आते हैं तो कैसा लगता है?
हम्म।
एक बाप बहुत अच्छे से, यानी आप बता सकते हैं, प्लीज बताइए।
सर हम तो मैंने जिस फैमिली और जिस शहर से आते हैं सर, उस शहर में बेटी दस बरस के बाद उसको बाहर निकलने नहीं दिया जाता है, और नहीं छत पर दिया जाता है, नहीं गेट पर रखा जाता है। उसके बाद बोलता है बेटी पढ़ लो पढ़ लो और जाओ, समझ गए। तो वही उसी तरह का सर वो माहौल था, और उसमें पालना वो भी बिनी माँ नहीं थी इसकी, और इसलिए भी थोड़ा परेशानी होता था। लोग कहते थे कि नहीं भाई तुम अपने बच्ची को बिगाड़ रहे हो, समाज में दूसरे लगते थे। इनकेस क्या भाई लोग भी बोलते थे कि नहीं भाई आपको समाज में चर्चा होता है, पर भैया ये सब मत कीजिए, और इसी तरह का माहौल था सर। लेकिन हम ये मेरी बच्ची शुरू से चुलबुली थी, शुरू से किसी को मजाक कर लेना, टोक देना, जबरदस्ती आप जा रहे हैं तो आपको भी मजाक कर देना, की हो चचा की हो दादी की करती थी। तो वो सब माहौल था सर इसका। ए, मार भी खाई खाई बहुत मरते, मैंने ये सब कि नहीं करो ये सब, समाज में दुस्ता था ना सर। तो ये जी, तो सो ये इस माहौल में फिर भी वो छोटे छोटे फंक्शन होता था, इसको खुश करने के लिए इसको ले जाते थे डांस कराने।
मैं समझ सकता हूँ बिल्कुल। हम्म।
तो ये एकदम फर्स्ट मार दे, फर्स्ट मार देती थी, और इसका मनोबल बढ़ते गया।
देखा हमने वीडियो देखा था। हम्म, हम्म।
लेकिन वो बोलती थी बचपन में कि कल पापा ऐसा आएगा, दिन आएगा बहन को कि हम टीवी पर, तो हम लोग हंसते थे, अरे ऐसे बोलती है चलो टीवी पर कहाँ से आएगी। लेकिन भगवान की मर्जी या आप लोग का आशीर्वाद,
बिल्कुल सर, और एक तो आप मुझे सर बोल रहे हैं, मेरा नाम मनु है, मैं आपके बच्चे की तरह हूँ और आप मुझे अपना बच्चा ही माने, क्योंकि सर एक्चुअली क्या होता है, एक खूबसूरती बताता हूँ मैं आपको आ, उन लोगों की, स्पेशली मैंने एक वीडियो भी बनाया था कि लड़की से बहुत एक्सपेक्टेशंस पैदा होती है, एक लड़की के बहुत एक्सपेक्टेशंस माँ बाप को होती हैं कि वो हमारे कहने पे चले, हम जैसा चाहें वैसा करे और एक दिन अपने घर जाए, वहां जाकर के भी हमारा नाम रोशन करे। और एक पेरेंट का एक, आप जहां से आते हैं, जहां पर स्ट्रगल है, जहां पर अभी भी प्रूव करना है अपने आप को, अगर एक बाप अपनी बेटी को घर के बाहर लेकर जा रहा है तो उसे एक हिम्मत का काम है कि लेके जाना हाथ पकड़ के कि हाँ बेटा तू आगे जा। तो मनीषा, मैं तुमको एक बात कहना चाहूंगा, बहुत स्ट्रगल है तुम्हारा, बहुत मेहनत की है तुमने और तुम यहां तक पहुंची हो, लेकिन इसका क्रेडिट जो खामोश रह करके भी तुम्हारे पेरेंट ने तुम्हारी सपोर्ट किया है ना, वो बहुत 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 सराहनीय है।
हाँ बिल्कुल।
एंड सर डेफिनेटली कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं कि अगर आज मनीषा यहां तक पहुंची है ना, इसके तो एफर्ट है, कर्म आपके हैं सर, जो आपने अपने बच्चे के लिए देखा होगा। एब्सोल्युटली आप एक जबरदस्त इंसान हैं, बहुत अच्छा लगा मुझे, मेरा सौभाग्य है कि मैं आपसे बात कर पाया jiocinema के थ्रू, बहुत मेरा सौभाग्य है। वरना मैं जब आप जब से आप आकर के गए हैं तब से मैंने आपके लिए भी वीडियो बनाया, स्पेशली एक वीडियो बनाया कि मुझे आप इतने अच्छे लगे। सर थैंक यू, मेरा सौभाग्य है कि मैं आपसे बात कर पाया और आपके पास मनीषा ऐसी लड़की है, ये बहुत तरक्की करेगी क्योंकि ये एक रियल प्योर सोल लड़की है। Thank you sir, thank you हमको देने के लिए, बहुत बहुत थैंक यू.
यही आशीर्वाद है।
manisharani सबसे सयानी,
हाँ थैंक यू मेरे पापा का।
मनीषा you are a wonderful soul. हाँ पापा का
पापा का इतना तारीफ करने के लिए, पापा को दो दिन रात को सपना भी आएगा। <laughs> सो नहीं पाएंगे ठीक से वो। हम्म,
पता है, हम क्रेडिट तुम तो दे रही हो डेफिनेटली क्रेडिट, हम हमेशा क्रेडिट अपने स्ट्रगल और अपनी मेहनत को देते हैं, जबकि हमसे सबसे ज्यादा जिनको फेस करना पड़ता है ना, क्योंकि हम तो एक एक एज में आकर के और सामने वालों को किसी भी तरह से रिप्लाई कर देते हैं, इसको देखा तो देखा, नहीं देखा तो नहीं देखा, इग्नोर कर दिया अपने जानने पड़ोसी अड़ोसी वालों को, लेकिन पेरेंट को तो रोज उसी रोड से चल के उन लोगों को रोज फेस करना है, तो उनके लिए एक अपने आप में बहुत बड़ा स्ट्रगल होता है।
हाँ हाँ। हम्म हम्म,
और फादर, मतलब आपके पिता हमेशा आपके साथ खड़े हैं हर जगह पे, मैंने देखा है, और वो स्ट्रांगली खड़े हैं और इतनी हम्बली खड़े हैं, ये बहुत सराहनीय है डेफिनेटली। मनीषा, बहुत बेहतरीन जर्नी थी तुम्हारी, और मैं कास्टिंग वालों की भी तारीफ करूंगा कि वो इतना स्ट्रगल करके इतने इतने लोगों को मिलते होंगे, फिर जाकर के कुछ लोगों को निकालते हैं, और इतना हिस्ट्री क्रिएट करने वाला सीजन है। मैं आपको आपके सीजन के बारे में बताता हूँ कि bigbossott2 सीजन बहुत बहुत बड़ी हिस्ट्री क्रिएट की है इसने, स्पेशली आप लोगों की वजह से, आप सब लोगों की वजह से।
हाँ।
हाँ, ये jiocinema, मतलब इनफैक्ट मैं आपको बताता हूँ, इंटरनेट का सबसे बड़ा रियलिटी शो है ये। आप देख लो कि आप लोगों ने क्या सेंसेशन मचाया है, जो तुम चाहती थी करना वो तुम्हारे सामने आया है। सो लास्टली मैं ये कहना चाहता हूँ मनीषा तुमको कि तुम अपने फैंस जो तुमसे प्यार करते हैं, अभिषा फैंस, एलविशा फैंस, एलविशा ही नाम है उस हैशटैग का?
हाँ हाँ, एल्विश, हाँ।
हाँ, एलविशा फैंस, अभिषा फैंस और तुम्हारे पर्सनल फैंस जो manisharani के लिए मतलब लाइक लगे पड़े थे दिन रात सुबह शाम, उन सब के लिए क्या मैसेज देना चाहती हो? ये एक परफेक्ट जगह है क्योंकि यहाँ पर बिग बॉस की भी सारी ऑडियंस है जो बिग बॉस से खाना वाना छोड़ के, सब सारे संबंध और रिश्ते छोड़ के स्क्रीन के सामने बैठी होती है, तो क्या कहना चाहती हो उस ऑडियंस को?
हम्म। हम ऑडियंस से यही कहना चाहते हैं कि जब हम अंदर जो भी कर रहे थे तो मुझे खुद पे ऐसे विश्वास था कि हम जो कर रहे हैं सही कर रहे हैं, बट जब हम बाहर निकले और मैंने, हम दो दिन से बस रात को सो नहीं रहे, तीन चार घंटे हम सिर्फ वीडियोस और कमेंट ही पढ़ रहे हैं, तो मैंने वो चीज देखा है कि जनता मुझसे इतना प्यार करने लगे कि मतलब मेरे रोने वाले वीडियो में उन्होंने प्रॉपर लिखा है कि आप रोए हो तो इसका मतलब हम रोए हैं, मतलब मनीषा हम आपको रोते हुए नहीं देख सकते, मनीषा आप इतने प्योर हार्ट है, मनीषा आप मत रो। मतलब मेरे खिलाफ अगर कोई भी बोल रहा है, मैंने देखा है, नाम नहीं लेंगे बट किसी के भी इंटरव्यू में जो मेरे खिलाफ थोड़ा भी बोला है उनको कमेंट में ऑडियंस इतना सुना रहे हैं कि अरे मनीषा के बारे में कैसे बोल दिया मनीषा यूँ। तो मुझे लगता है कि जनता मुझसे इतना प्यार कर रही है और ये मेरे लिए अनबिलीवेबल है कि शायद हमको, मतलब हम जो कर रहे थे मेरा बाहर इतना दिखा कि सच में हम लोगों को इतनी अच्छी लगे। तो हम दिल से बोलना चाहेंगे मेरे सारे ऑडियंस और जनता को कि अगर आज हम जो भी है, जो भी है वो सब आपकी वजह से है और आगे भी जो बनेगा वो आपकी वजह से ही बने। और हम, मेरे लिए मेरा पहला फैमिली मेरे लिए मेरा ऑडियंस ही है, क्योंकि हाँ ये सच है कि मेरा नाम मेरे माँ बाप ने रखा है बट उसको पहचान आप लोगों ने दिया है, तो दिल से थैंक यू। और मतलब इतना मतलब खुशी का मेरा ठिकाना नहीं है कि एक लोग ट्रॉफी जीतता है, नो डाउट एल्विश ट्रॉफी जीता वो डिजर्विंग है, बट मेरा इस शो में ही जब आए तो हम पहले इंटरव्यू में बोले थे कि मेरा, मुझे लोगों का दिल जीतना है, हम इसलिए जा रहे हैं शो में, ट्रॉफी जीतना चाहते हैं ऑफकोर्स, बट ट्रॉफी से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट मुझे है लोगों का दिल जीतना। और जब आप ऐसे जीत के आते हैं कि आपको सिर्फ पॉजिटिव, पॉजिटिव और पॉजिटिव, मतलब लोग आपके बारे में इतना अच्छा बोल रहे हैं कि अगर हम अच्छी हैं बट फिर भी मुझसे जितनी हम अच्छी लोग मुझे उससे भी ज्यादा अच्छा अच्छा बता रहे हैं, तो एक अच्छा होने के लिए और लगता है नहीं यार मुझे और अच्छा होना है, मुझे कभी किसी का दिल नहीं दुखाना है, लोग मुझे इतना अच्छा समझते हैं। एक होता ना कि जब आपके जैसे घर में हम लोग थे बिग बॉस में और आप अच्छा कर भी रहे हो तो सब आपको डिमोटिवेट कर रहे हैं, अरे फेक है, फेक है, ये है, वो है, तो इंसान ना एकदम उदास हो जाता है, डिमोटिवेट हो जाता है। बट जब बाहर आए और हमको लोग इतना ज्यादा प्यार किए तो मेरा अभी लग रहा है कि अंदर हम जितना रोए हैं, अंदर जो हमें स्ट्रगल किए हैं, या फिर समटाइम मुझे लगा यार अभी मुझे घर जाना चाहिए, बिग बॉस शो मेरे लिए नहीं है, बट अब बाहर आके मुझे लगता है कि thank God मेरा अंदर रोना, तड़पना, समटाइम पे इतना स्ट्रगल करना सब मेरा सफल हो गया जब मुझे जनता से इतना प्यार मिल रहा है। तो जनता इज द बेस्ट, जनता is the best, I love you all, और ऐसे ही प्यार करते रहिए।
Definitely, definitely. So, uh, manisharani, आप अपनी ओवरऑल जर्नी के बारे में क्या कहना चाहती हो और साथ ही साथ हमें लास्ट uh, नोट क्या देना चाहती हो bigboss jiocinema bigboss OTT2 के बारे में?
आ, यही कहेंगे कि ये इस बार का बिग बॉस पूरा एक मूवी की तरह I think चला होगा, जिसमें मेरे मेरे जर्नी में स्ट्रेटजी स्ट्रेजेडी होता ना,
स्ट्रेटजी स्ट्रेटजी हाँ। ये चीज ये ये ट्रेजेडी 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 ओके।
नहीं वो वाला नहीं, एक ट्रेजेडी, सॉरी ट्रेजेडी, हाँ ये ये ट्रेजेडी वाला, हाँ सॉरी, हाँ हाँ हाँ, जिसमें कॉमे ट्रेजेडी कॉमेडी रोमांस तो कम ही था, छोड़िए, अ, फिर इंटरटेनमेंट और पूरा पूरा एक पैकेज था।
नहीं नहीं, रोमांस के लिए कम मत बोलो, तुमने पूरी कोशिश की थी, तुमने पूरी कोशिश की थी।
हाँ, ठीक है, तो मिला जुला के वही है ना कि ओवरऑल जो एक पूरे मूवी में एक पैकेज होता है, तो मुझे लगता है मैंने अपनी तरफ से वो दिया और बाकी घर वालों ने भी अपना अपना किरदार बहुत अच्छे से निभाया है। तो ओवरऑल ये बिग बॉस का जर्नी बहुत इंटरेस्टिंग था, बहुत कुछ मैंने इससे सीखा और ये सब लाइक सब ड्रीम की तरह था जो मैंने जिया और मुझे बहुत अच्छा लगा।
बिल्कुल डेफिनेटली एक ब्लॉकबस्टर जर्नी आपने जी है। इंटरनेट पर आप लोग फिफ्टी सिक्स डेज तक लगातार सेंसेशन थे, कुछ ना कुछ जबरदस्त वाला रोज आप लोग करते ही थे। ट्वेंटी फोर सेवन आप लोगों ने हमको एंटरटेन किया है और बहुत जबरदस्त वाला मजा आया आप लोगों को देख करके।
Thank you manupanjabi जी, आप बहुत अच्छे हैं, और jiocinema वाले थैंक यू, बिग बॉस वाले थैंक यू, पूरा जनता thank you, love you, bye.
Thank you, thank you manisharani, best wishes to you, bye bye darling. So दोस्तों ये थी manisharani हमारे साथ।